नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, शास्त्रों में ऐसी ना जाने कितनी बातों का जिक्र किया गया है, जिसके बारे में हमारे मन और मस्तिष्क में हजारों सवाल उठते हैं। रात के समय नाखून क्यों ना काटें, संध्या काल में झाड़ू क्यों ना लगाएं, ग्रहण के समय भोजन क्यों ना करें, जमीन में बैठकर खाना क्यों खाएं, यदि बिल्ली रास्ता काट जाए तो क्या होता है। ऐसे ना जाने कितनी बातें शास्त्रों में बताई गई हैं, जिनके बारे में आप सभी ने घर के बड़े बुजुर्गों से ना जाने कितनी बार सुना होगा। लेकिन दोस्तों, इन सवालों के जवाब जानने के लिए सभी का मन ललायित रहता है। दोस्तों, ऐसे ही सवालों में से एक है, यदि आपके घर में कौवे का आगमन हो तो किस तरह के संकेत देता है। दरअसल दोस्तों, कौवे का आना और किसी निर्धारित समय पर बोलना आपके जीवन में मिले जुले प्रभाव लेकर आता है। तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानते हैं कि घर में कौवे का आना आपके जीवन में किस तरह के बदलाव ला सकता है और या किस बात की तरफ इशारा करता है। आज के वीडियो में हम जानेंगे विस्तार से। तो आप लोगों से दोस्तों विनती है कि वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना। जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना, क्योंकि दोस्तों मैं आपकी सेवा में ऐसे ही वास्तुशास्त्र, ज्योतिष शास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लाता रहता हूं। लेकिन दोस्तों आप लोग वीडियो अंत तक जरूर देखना, क्योंकि अधूरा ज्ञान सदैव घातक होता है। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं यात्रा पर निकलते समय घर में कौवे का आना। यदि आप किसी बड़ी यात्रा पर जाने वाले हैं और आपके घर में कौवा आकर जोर से बोली, इसका मतलब यह है कि आपकी यात्रा सफल होने वाली है। दरअसल दोस्तों ये इस बात का संकेत है कि आपके जीवन में कोई बड़ा बदलाव आने वाला है जो आपके लिए शुभ होगा। दोस्तों दूसरा पॉइंट है झुंड में कौवे का आना। अगर आपके घर में कई कौवे झुंड में इकट्ठा हो जाएं और तेजी से बोलें तो आपको सतर्क होने की आवश्यकता है। दरअसल दोस्तों ये कौवे किसी अनहोनी का संकेत देते हैं और ये इस बात का संकेत भी हो सकता है कि आपके परिवार पर कोई बड़ा संकट या कोई बड़ी बीमारी आने वाली है। खास तौर पर इस तरह के संकेत घर के मुखिया के लिए अच्छे नहीं होते हैं।
दोस्तों, तीसरा संकेत, दक्षिण दिशा में कौवे का बोलना। यदि आपके घर में कौवा दक्षिण दिशा की ओर बैठकर बोलता है तो यह एक अशुभ संकेत होता है। मित्रों, ये इस बात का संकेत है कि आपके पितर आपसे नाराज़ हैं और आपके घर में पितृदोष है। ऐसा कोई भी संकेत मिलने पर आपको घर से पितृदोष दूर करने के उपाय ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, चौथा संकेत, कौवे का शरीर पर बैठना। अगर कभी दोस्तों अचानक ही आपके शरीर पर कौवा आकर बैठ जाए तो यह एक बड़ा अपशगुन हो सकता है। ये इस बात का संकेत देता है कि आपको मानसिक तनाव मिलने वाले हैं, आपके कैरियर में असफलता मिल सकती है और कोई बड़ी बीमारी भी आपको आ सकती है। दोस्तों, पांचवा संकेत है रोटी खाता हुआ कौवा। अगर आप अपने घर में कौवे के लिए रोटी या कोई भी खाने की सामग्री रखते हैं और वो खा लेता है तो समझ लीजिए आपकी कई मनोकामनाएँ पूरी होने वाली हैं। दोस्तों, आपको धन लाभ हो सकता है और किसी बड़े काम में सफलता मिलने के योग भी बन सकते हैं। मित्रों, दरअसल कौवे का रोटी खाना इस बात का संकेत है कि आपके पूर्वज आपसे प्रसन्न हैं और घर से सभी दोष दूर होने वाले हैं। और दोस्तों, छठा संकेत है कौवे का अंडा। अगर आपके घर में कभी कौवे का अंडा मिले तो यह आपके लिए एक अत्यंत शुभ संकेत है। दरअसल कौवे का अंडा इस बात को दिखाता है कि आपके घर में कोई बड़ी खुशखबरी आने वाली है। अगर आप संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं तो ऐसा कोई भी संकेत आपको मिलता है तो समझ लीजिए बहुत जल्दी आपके घर में किलकारियाँ गूंजने वाली हैं। दोस्तों, सातवां संकेत है कौवे का पानी पीना। अगर आपके घर या आपके घर की छत के ऊपर आप बालकनी में पानी रखते हैं और कौवा आकर या पानी पी लेता है तो समझ लीजिए आप बहुत जल्द ही मालामाल होने वाले हैं। और दोस्तों, आठवां संकेत है उदास अवस्था में कौवा। यदि घर में कौवा आकर बैठे और उदास दिखे तो यह आपके घर के लिए ठीक नहीं है। मित्रों, यह इस बात का संकेत देता है कि आपके घर में कोई बड़ी घटना होने वाली है जो आपके जीवन में नकारात्मक बदलाव ला सकती है। इसके अलावा घर में बीमार कौवा आकर बैठे तो ये बीमारी का संकेत भी हो सकता है। दोस्तों, नवा संकेत है जोड़े में कौवे का आना। अगर घर में जोड़े में कौवा आकर बैठे और बोले तो समझ लीजिए कि आपके घर में या किसी करीबी के घर में जल्द ही शहनाइयाँ बजने वाली हैं। ये इस बात को दिखाता है कि जल्द ही कोई शादी होने वाली है और यदि शादी ना भी हो तब भी आप पति पत्नी के लिए शुभ संकेत है। और दोस्तों, दसवां और अंतिम संकेत, प्रातःकाल उत्तर या पूरब दिशा में कौवे का बोलना।
मित्रों, यदि आपके घर में सुबह सुबह ही उत्तर या पूरब दिशा में कौवा बोलता है तो यह इस बात का संकेत है कि आपके घर में किसी अतिथि का आगमन होने वाला है। यह आपके लिए शुभ संकेत है, क्योंकि आपकी मुलाकात किसी अभिन्न मित्र से हो सकती है जो आपके बिगड़े हुए काम बनाने में मदद करेगा। तो दोस्तों, इस प्रकार आपके घर में कौवे का आना और बोलना आपके जीवन के लिए मिले जुले प्रभाव लाता है। वैसे दोस्तों, यह एक सामान्य ज्योतिष अनुमान है जो समय के साथ बदलना संभव है। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। उसी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye. Thanks for watching my video.